हेलो, गुड मॉर्निंग प्रेंड्स, मोना ब्लॉग में आपका हार्दिक, हार्दिक, हार्दिक अभिनंदन है और सुबह की सुरुवात मेरी एक ग्लस पानी से सुरू हो चुकी है और मैं मॉर्निंग में सुट नहीं कर पाई, वीडियो बहुत काम हो जाता है सुबह में जाड़ो, पोचा, नास्ता, पूजा, पाट तो आज मैं अपना ब्लॉग दोफर से सुरू कर रही हूँ तो दोफर में मैं खाने के तयारी में लग गए हूँ और थजडे को निरामी स्काना होता है तो मैं आज खाने में बनाने वाली हूँ करेला, करेला और प्याज का भाजी और वो बगर में रखावा है चाल कुम्डो तो चाल कुम्डो पता नहीं, आप लोग को पता है कि नहीं चाल कुम्डो उसका क्या बोलते हैं, उसका मुरब्बा बनता है तो यहां हम लोग बंगाल में हम लोग इसको चाल कुम्डो बोलते हैं इसको खाया भी जाता है तो वही आज मैं चाल कुम्डो मुंग दाल दे कर बनाऊंगी और करेला बनाऊंगी और ये करेवा का बीज मैं निकाल देती हुँ घृट के बजन को पसंद नहीं है बोलते हैं कि करेवा बनाओ तो करेवा का सारा बीज निकाल कर ही बनाओ और उसमे अठाल काओश देखे भाज दो तो वो वैसे ही काते, जैसे वो खाते वैसे ही बनाती हूँ, बेटा तो करेला चुता नहीं है, मैं खा लेती हूँ थोड़ा-थोड़ा, क्योंकि करेला तो खाना ही चाहिए, क्योंकि करवा जितना होता है, वो हमारे सरीर के लिए ला भी होता है, इसलिए मैं खा लेती हूँ, रोज रोज नहीं खा थी पर खा लेती हूं उनको भी सबता में सबता में चोद़ दिन नहीं देती पर सब्ता में कोशिज करते है कोई या तीन आद बार करेला दू क्योっk lace के के सबजी कांटा कुटी करने के बाद ही MEN अपना खाणा बनाना सुरू कर injury करते हैं आज मैंने एपने लिए चावल कर लिया है, बेटा भिरोटी खाता है, तो वो सु cleaner patient लोगों को चावल नहीं खाना चाहूँए तो बेटा पको फ़ये चावल भी नहीं खाते हैं पर जब एक्छा होती है, तो चावल खा लेते हैं ऐसे वो रोती ही खाते हो उनको रोती ही पसंद है终ते। जैसे के जआ को दो थी आते हैं। जब उसमें दाग पढ़ गया हार कितने भी साप करती हूं तो वो साप नहीं होता है वो मोचा काटने से उसका वैसा कालर हुआ जब भी अब मोचा है तो मैं मोचा उसी में काटोंगी और सब्सक्राइब काटने के लिए एक अलग से चॉपिंग गोड लेकर आऊंगी कि यह मुझे देखने में भी अच्छा ने लगता कितना भी साप करती हूं साप होता नहीं है मेरे से तब उसको से क्या मोचा के लिए ही रखोंगी और उसे अब चेंज करने वाली हूं मैं कि यह वीडियो दूसरे मॉर्निंग का है क्योंकि इस एक मॉर्निंग मेरा सुबक पानी से हुआ था दूसरा मॉर्निंग मेरा जाड़ु पुछा से सुरू हो रहा है पानी तो मैं पी ली थी लेकिन जाड़ु पुछा करना मेरा सबसे पहला डेवटी होता है पराठा चाहा आशार के साथ काम चल गया तो चल गया नहीं तो आमलेट रोटी के साथ किसी दिन काम चला लेते हूं तो मैं ऐसा कोशिश करती हूं कि सुबग के टाइम में कमी सब्जी बनाओं क्योंकि जिस दिन सोंबार बुधवार और सुक्रवार रहता है वोज दिन जाता तो ठीक नहीं लगता तो इनको पहले यह रूम कंप्लीट करके दे दी फिर मैं वो रूम बाद में करते रहूंगे आए करने के बाद मैं अपना आ जाओंगे काम करने के लिए कीचन में कर दो आए है करते दीक जाआ जाओंगे करने के लिए के लिए ठाओंगे के लिए सुक्णाओे के दाओंगे करते सी अबाद में है झाल झाल मेरे घर में सुबह साड़े पांच वे सिर्फ मैं और मेरे हस्बेन ही जगते हैं और बाकी साहरा घर उपर नीचे काके मालोग उपर काके मालोग उनके बच्चे लोग सभी सुथे रहते हैं वो लोगों का टाइम है आट बजे उठने का और मैं वो लोगों का उठते उठते मे करने दूकान जाने के लिए मुझे करना पड़ता है वो लग अपना आराम से उड़ते हैं दात को देड से मैं भी शूती हूँ लेकिन इसका मतलब नहीं है क मैं सुभा हमें नाजग३ा उड़ता है जाहें Corona time हो और जाहें कुछ भी हो मुझे ब positive जगना है मेरा रोज 8 commence कि मेरा daily came says हो जाता आ नास्ता बनाने तक कभी काम says हो जाता है उसके बाद ऐगंटा आराम करती हूं उनकी जाल उनकी दुकान जाने के बाद मैं एक घंटा आराम करती हूं और गंटा आराम करने का फिर नहाना धुआना फोजा पट लगा हुआ रहता है थोड़ा उसी टाइम में थोड़ा से वीडियो भी एडिट कर लेती हूं जो बस मेरा ऐसे ही चलते रहता है अब मैं किचन में आ गई हूं और किचन में आके नास्ता बना रही हूं के लिए और मैं एक चाह भी बैठा दी हूं चाहए उदर हो रहा है सब्जी था सब्जी रात का बना हुआ था और मैं आठा रात में सवनके रख लेती हूं जब वैसा होता है तो मैं सुर्पह में रिष्ट और अदिजिश नहीं कि डिली में रात को ही सौनके इन ड़ती हूं आठा ने वैस जब आठा निकाली उस पर्थन में और अब मैं पराथा बेल कर शेकना मेरा नहीं हम जल्दी जल्दी नहीं कर पाते हैं दोणों साइड में क्योंकि अब ऐसे भी गर्मी तो उधर भी हीट लगता है तो उतना वरदास नहीं होता है तो पीछे पंखाल ली packs चलते रहता है तो पहले बंखाल आठे मसे इस से ल高वा घंटे रहे हैं क्योंकि इधा बंगाल में लなगाल म llakekt है बंगाल में ज्यादा कि बंगाल में हम ललगते है यह देसल क्यों कर दो इसको अपने सब्सक्राइब है में लगती है कि अनोग भीप तबन हम इनकर रही है तो वो लोग बाहर में काम करते हैं, हम लोग घर में काम करते हैं, हम लोग तो थोड़ा-थोड़ा आराम भी कर लेते हैं, लेकिन जेंस लोग को तो अतना आराम नहीं मिलता, वो अपना टाइम पी दुकान बंद करके आएंगे, फिर घर में रिष्ट करेंगे, फिर एक घंट प्रडरें गप्रेर को धब फान करेंगे फिर अपने दुकान पे जाएंगे तो मेरे हसर में इसा कभी कुछ द्यूटी है तो मैं समझ सकती हो कि और लोग घ्रेंस लोग भी बहुत महनत करते हैं और हम लोग तो करते हैं आप यह सा बातहां लग ने करता हैं प्लोग मेरे चैनल को सस्क्राइब करें प्लीज लाइक करें एट शेयर करें कमेंट जरूर करें बस थैंक यू आप वीडियो देखें मेरी इसके लिए आपको थैंक यू थैंक यू थैंक यू